प्रधानमंत्री मोदी ने दो सभाएं बिहार में की, दोनों में कहा कि संविधान को कोई नहीं बदल सकता। वे बोले, बाबा साहब अंबेडकर भी दोबारा आ जाएं तो वे भी देश का संविधान नहीं बदल सकते। इधर गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने भी नागपुर में संविधान को लेकर स्पष्टीकरण जैसा दिया। अचानक दो जगह पीएम को ऐसा क्यों कहना पड़ा? बात आई कहां से? यहां से कि विपक्ष के नेता लगातार ऐसे बयान दे रहे हैं कि कहीं भाजपा की 370 या एनडीए की 400 सीटें आ गई तो मोदी सरकार संविधान ही बदल देगी। संविधान बदलेगा कि नहीं यह नहीं पता, लेकिन यह दावा मुझे लगता है अतिशयोक्तिपूर्ण है। लोग तो यहां तक कहते हैं कि मोदी अपने जीवन काल में कुर्सी ही नहीं छोड़ेंगे, पुतिन की तरह कुर्सी पर बने रहने के रास्ते निकाल लेंगे और अंततः राष्ट्रपति बनकर सारी शक्तियां राष्ट्रपति पद में समाहित कर लेंगे, यानी सर्वे सर्वा बने रहेंगे। यह बात ठीक नहीं लगती। मोदी विरोधी एकतरफा यूट्यूबर जो खुद अब पार्टी बन गए हैं और कुछ तो एक्टिविस्ट बनने के राह पे हैं, उनका यह बिकाऊ कंटेंट बन सकता है और विपक्ष जो चुनाव में चुनौती खड़ी नहीं कर पा रहा है उसका हलचल मचाने के इरादे से दिया हुआ एक बयान हो सकता है। भारत का लोकतंत्र इतना शिथिल नहीं है कि उसके साथ ऐसा खिलवाड़ किया जा सके। भारत की जनता भी ऐसी नहीं है कि वह समयानुकूल बदलाव ना ला सके। अगर मोदी सरकार का तीसरा कार्यकाल अहंकार, मनमानी, ध्रुवीकरण आधारित रहा तो जनता को देर से सही पर समझ आ जाएगा कि उसका भला किसमें है। इसके अलावा राजनीति में कोई भी अंतिम सत्य नहीं है। दौर आता है, दौर जाता है, पहिया घूमता है। तो कहने का मतलब सत्ता में बैठे लोगों को जनता का मूड भांप कर अपना ट्रैक बदलना पड़ेगा। जनता किसी को अमृत्व का आशीर्वाद नहीं देती है। हमारी जनता और देश किसी पुतिन या किम जोंग उन, शी जिनपिंग को न आने देगी और न पनपने देगी। आज मोदी सरकार के साथ देश के सेंटिमेंट हैं, खासकर बहुसंख्यक उस सरकार में अपनी दबी हुई आकांक्षाओं की पूर्ति होते देख रहे हैं। आपको टेलीविजन के चुनाव आधारित शो में मतदाताओं के ऐसे बयान सुनने को मिल जाएंगे, नौकरी, महंगाई सब है, फिर भी मोदी का देश का प्रधानमंत्री होना जरूरी है, दुनिया में मजबूत भारत के लिए मोदी का होना जरूरी है, वगैरह वगैरह। अब ऐसी भावनाओं से भरा जनमत आज की तारीख में मोदी के साथ है, लेकिन यह कहना कि पूरी ताकत से सत्ता में तीसरी बार आ गए तो सब बदल डालेंगे, यह कहना अतिशयोक्ति ही है। Indira is India, India is Indira, ऐसे नारे भी भारत ने सुने हैं। अति की तो इसी देश की जनता ने सत्ता से उतार भी दिया था। आज अति हो रही है। न्यायपालिका और उसमें भी चुनावी बॉन्ड जैसे भ्रष्टाचार को सामने ला देने वाले chief justice of India Chandrachud जैसों को छोड़ दें तो बाकी सभी संस्थाएं अपनी स्वतंत्रता का संघर्ष कर रही है, स्वतंत्रता के लिए संघर्ष कर रही है और संघर्ष भी नहीं कर पा रही है, समर्पित जैसी हो गई है। संस्थाओं का उपयोग लेकिन पहले भी हुआ है, कांग्रेस के शासनकाल में भी।
इस बार एक्सट्रीम में हो रहा है, इतना ज्यादा हो रहा है और इतना असरकारी तरीके से हो रहा है कि केंद्र में भाजपा सरकार के इस तौर तरीके से प्रभावित होकर राज्यों की सरकारें भी अब यही करने लगी हैं। और राज्यों में भी सिर्फ भाजपा नहीं, कांग्रेस और अन्य पार्टियों की सरकारें भी। मसलन मीडिया कुछ खिलाफ लिख दे, बोल दे तो राज्यों की कांग्रेस सरकार भी उसी तलखी के साथ पेश आती है। तो बस अति हो रही है हर तरह से। लेकिन मुझे अभी भी देश की जनता के विवेक पर भरोसा है। वह चीजों का आकलन कर समय के साथ अपना फैसला लेती आई है, आगे भी लेगी। न देश का संविधान बदलने वाला है और न यहाँ कोई dictatorship आने वाली है। सरकारों ने तौर तरीके ना बदले तो जनता अपना काम करेगी। प्रधानमंत्री मोदी ने 370 सीटें भाजपा की ओर 400 एनडीए की सीटें आने का अतिरेक भरा दावा किया तो उनकी पार्टी, विपक्ष और जनता सब इस आंकड़े के इर्द गिर्द बातें करने लगे। एक एडवांटेज भाजपा को चुनाव शुरू होने से पहले ही मिल गया। उसी तरफ विपक्ष संविधान बदलने और तानाशाही की बातें करके नैरेटिव बदलने की कोशिश कर रहा है। तो बातें हैं, बातों का क्या। नमस्कार।